aj ke time par thyroid एक बहुत ही कॉमन सी प्रॉब्लम होती जा रही है। गर्दन के बीच के हिस्से पर एक बटरफ्लाई जैसी चीज़ होती है जिसको thyroid gland कहते हैं। ये देखने में तो बहुत छोटा होता है लेकिन काम ये बहुत बड़े-बड़े करता है। जैसे हमारे पाचन का ध्यान रखता है, एनर्जी को कंट्रोल करता है और हमारे शरीर की ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। पर जब ये thyroid gland पर्याप्त मात्रा में thyroid हार्मोन को प्रोड्यूस नहीं करता, उस टाइम पर thyroid की दिक्कत आनी शुरू हो जाती है। तो यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ, thyroid दो तरह का होता है, एक होता है hypothyroid और एक होता है हाइपरथायरॉयड। तो आज मैं आपको एक home remedy बताने जा रही हूँ जिससे आप अपने hypothyroid को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। hypothyroid में क्या होता है, लगातार वेट बढ़ता जाता है, स्किन रूखी सूखी रहती है, बाल झड़ने लगते हैं और हमेशा इंसान थका थका फील करता है। तो चलिए home remedy मैं आपको बता देती हूँ जिससे आप अपने hypothyroid को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। तो इसको बोलते हैं thyroid को जड़ से ख़त्म करने के लिए चमत्कारी घरेलू उपाय। अगर आप इसका इस्तेमाल 30 दिन तक लगातार करते हैं तो मैं गारंटी देती हूँ आपका thyroid जड़ से ख़त्म हो जाएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर एक पैन ले लिया है और इसके अंदर हम 2 ग्लास पानी ऐड करेंगे। तो कोई भी ग्लास मेज़र करके 2 ग्लास पानी आप ऐड कर लीजिए। अब हम इसके अंदर डाल रहे हैं साबुत धनिया। ये धनिए के बीज आपको बहुत इजीली मार्केट में मिल जाएंगे। तो यहाँ पर 2 चम्मच हम धनिए के बीज इसके अंदर डाल देंगे। पोटेशियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम से भरपूर धनिए के बीज का पानी thyroid पेशेंट के लिए अमृत के समान होता है। इस पानी को पीने से thyroid ही नहीं बल्कि बहुत सी गंभीर बीमारियां दूर हो जाती है। वेट लॉस, डायबिटीज़ और डाइजेशन में साबुत धनिया बहुत ही लाभकारी माना जाता है। इस पानी को पीने से thyroid जैसी गंभीर बीमारियां 30 दिन में जड़ से ख़त्म हो जाती है। धनिए में ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो ना केवल डायबिटीज़ को सही करते हैं, thyroid को सही करते हैं, बल्कि साथ ही साथ कोलेस्ट्रॉल को भी कम करते हैं। तो यहाँ पर हमने 2 ग्लास पानी लिया था और 2 चम्मच हमने इसके अंदर धनिए के बीज ऐड कर दिए हैं। अब हम इसके अंदर बॉयल आ जाने का वेट करेंगे। हाई फ्लेम पर बॉयल आ चुका है। अब हम इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे जब तक ये पानी आधा नहीं हो जाता। इस प्रोसेस में 7 से 8 मिनट लगेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने एक बार स्पून से इसको मिक्स कर दिया है। अब इसको लगातार हम बॉईल करते रहेंगे, उबालते रहेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर, ताकि ये पानी पक पक कर आधा रह जाए और जितने भी धनिए के गुण हैं वो सब पानी के अंदर शामिल हो जाए। तो आप देख सकते हैं पानी लगातार पक रहा है। 7 से 8 मिनट यहाँ पर हो चुके हैं और पानी का आप देख सकते हैं क्वांटिटी भी पहले से कम हो गई है।
तो अब हम यहाँ पर फ्लेम को ऑफ कर देंगे और हल्का सा इसके ठंडे हो जाने का वेट करेंगे। इस पानी को हमें गुनगुना ही पीना है, हल्का गर्म ही पीना है, ज़्यादा ठंडा करके ये पानी नहीं पीना है। सिप सिप करते हुए इस पानी को पियेंगे तो इसके ज़्यादा लाभ आपको प्राप्त होंगे। तो चलिए अब इसको एक स्ट्रेनर की हेल्प से छान लेते हैं और इस पानी को आपको लगातार 30 दिन तक पीना है सुबह खाली पेट। अगर आप thyroid की दवाई खाते हैं तो पहले आप thyroid की दवाई खा लीजिए और उसके एक घंटे के बाद आप ये पानी पी लीजिए। इस पानी को पीने के 45 मिनट्स तक यानी 45 मिनट बाद तक आपको कुछ नहीं खाना पीना है। इस पानी के 45 मिनट के बाद ही आपको कुछ खाना है। तो 30 दिन तक इसका आप ज़रूर करिए, आपको फ़र्क दिखाई देना शुरू हो जाएगा और 30 दिन के बाद आप thyroid चेक कराइए, आपका thyroid बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब। हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस शेयर करना ना भूलें। Bye bye.